ब्रच की होली पूरे विश्च में बहुत मशूर है। कहते हैं कि जगत होली ब्रच हो रहा। क्योंकि यहां होली का त्योहर एक दू दिन का नहीं, बलकि पूरे 40 दिन तो खिला जाता है। जहां सामानी रूप से होली में केवल रंग गुलाल का प्रयोग होता है वहीं ब्रज की प्रमपरागत होली में रंग, गुलाल, फूल, छड़ी, लट और कई तरह की चीज़ों का भी इस्तमाल किया जाता है लेकिन ब्रज की एक होली जिसे देखने के लिए पूरे विश्यों से लोग ब्रज में आते हैं वो है बरसाना की लटमार होली बरसाना की लटमार होली इस बार 18 मार्च को बरसाना के श्रीलाडली जी मंदर से शुरू होकर रंगली गली में खिल जाएगी इस होली में मंदर में कई तयारियां भी की जाती हैं जिसके लिए सबसे मुक्त होता है इस होली में इस्तमाल किया जाने वाला टेसू के फूलों का रंग जिसे मंदर के सेवायत मंदर में ही तयार करते हैं तो आईए आज हम आपको बताते हैं कि किस तरह से तयार किया जाता है ये खास टेशू के फूलो का रंग बरसाना में लठमार होली की तयारियां पूरे जोर शोर से करी जा रही है और अब ही मैं बरसाना के श्री लाडली जी महराज मंदर में मौझूद हूँ और आप मेरे पीछे ये जो नजारा देख रहे हैं इन जितने भी ड्रम आप ये देख रहे हैं इसमें बहुत ही खास चीज है और वो है इस मंदर में बनाया जाने वाला टेशू के फूलो वाला रंग जो खास्त और पर परमपरागत इस लट्ठमार होली के लिए ही बनाया जाता है और इसे मंदर में ही जो यहां के सिवायत हैं यहां के गोस्वामी समाज के लोग हैं वो खुद अपने हातों से बनाते हैं और कई दिनें तक यह जो काम है वो लगातार चलता रहता है को 높ए जो किसी प्राक्टिक तरीके से बनता है एक महीने पेहलेम्य पंदरा दिन के लिए भिजो दिया जाता है उसके बाद इसमें केसा डलती हा गुलाब जुल डलता है और फिर बड़े कड़ाई में लकडी का प्योग होग है अगनी से फिर यह बनता है तो इस बार जो इस लट्टमार होली है इसमें कितना रंग इस्तमाल होने वाला है आप समझो 40-45 ड्रम इसमें संभाबना है अनंदगाओं के हुर्यारों के उपर रंग बरसाने की पूरी प् बरसाने में लड्डूमार ओली होती है उसी आनंद के साथ अगले दिन लट्टमार ओली होती है यह त्यार होता है कि आप लोग तो इतना काम करते इस रंग में इतने समय तक रहते हैं सब सीवाय स्रीजी की